Now let's learn listening and speaking. देखो exercise E one, listen to the listen to your teacher and number the picture in the order in which she reads the phrase. यानी जो मैं बोलूँ, पहले तो देखो ये एंट है, ये बोट है, ये अ कैंडल है और ये अम्ब्रेला है, ठीक है। अभी मैं जिस चीज़ का नाम बोलूँ आपको वहाँ पे वन टू फोर लिखना है, ठीक है। जो पहले बोलूँ उसका नंबर वन, जो बाद में बोलूँ उसका number two, three and last में फोर, ठीक है। अभी मैं पहले बोलूँगी अ बोट, यानी बोट जहाँ पे है वहाँ पे वन लिखिए आप सब, वन। फिर है एन अम्ब्रेला, तो वहाँ पे आएगा टू। एन एंट, वहाँ पे थ्री। एंड अ कैंडल, वहाँ पे आएगा फोर, ठीक है। पता चला? आगे सेकेंड वन, अभी इसमें मैं पहले बोलूँगी अ हैट, ये हैट है, ये गॉट है, ये काइट है और ये इंजन है, ठीक है। तो सबसे मैं पहले बोल रही हूँ अ गॉट, वहाँ पे फर्स्ट नंबर आएगा। फिर मैं बोल रही हूँ अ हैट, वहाँ पे two number, an engine three and a kite, वहाँ पे फोर नंबर, ठीक है। अभी मैंने जो जो बोला है उस हिसाब से यहाँ पे नंबरिंग कर देना आप, ठीक है। Now let's start exercise E two, conversation, ठीक है। यानी अभी हम बातचीत कर रहे हैं, वो सब लिखा हुआ है, वो हम पढ़ेंगे। अभी मैं जो बोलूँगी मेरे बाद में आपको रिपीट करना है, ठीक है। ग्रीटिंग्स, अभी ग्रीटिंग्स के बारे में हम बात कर रहे हैं। ग्रीटिंग्स यानी हम किसी को विश करते हैं वो। Repeat the following conversation after your teacher, यानी जो मैं बोलूँ बाद में आपको वो रिपीट करना है। Conversation one, teacher says good morning children. बोलिए तो children says good morning ma'am. Teacher says please sit down, यानी बैठ जाइए। तो children says thank you ma'am. ठीक है, अभी आपको रिपीट करना है मेरे साथ। Teacher says good morning children.
Then children says, good morning ma'am. Teacher says, please sit down. Children says, thank you ma'am. ठीक है, अभी हम कन्वर्सेशन टू पढ़ते हैं। Leela says, hello Raman, how are you. चलो अभी आप रिपीट करो। Leela says, hello, hello Raman, how are you. Raman says, hello Leela, I am fine, thank you, and you. Leela says, thank you, fine, thanks. ठीक है, फिर से Leela says, hello Raman, how are you. Raman says, hello Leela, I am fine, thank you, and you. Leela says, fine, thanks. ठीक है, अभी हम एक्सरसाइज थ्री ई थ्री देखते हैं। Sound of English. Say the following words after your teacher. मैं जो बोलूँ बाद में आपको वो रिपीट करना है, ठीक है। A N T ant, B A T bat, P E G peg, L E G leg, P I N pin, T I N tin, B O X box, F O X fox, C U P cup, B U N bun, M A T mat, A N D and, F E L L fell, B E L L bell, S I T sit, T R I P trip, H O T hot, S T O P stop, S U M sum, C O M E come. ठीक है, आप सबने पढ़ा ना, और आपको बोलना भी है, ठीक है। ओके, चलो अभी हम करेंगे आपकी फेवरेट एक्सरसाइज, क्योंकि मुझे पता है आप सबको पसंद है। हम करेंगे exercise F. Join the dots in each picture, colour the pictures. ठीक है, चलो, मैं नोटबुक में करती हूँ, आप घर पे सारे करना हाँ? मैं एक एक को एक एग्जांपल दे रही हूँ, कैसे करना है। मैंने लिखा है एन एप्पल ड्रॉ किया है। ओके नाउ पहले तो ये सारे पॉइंट्स जो डॉट्स दिए हैं, वो उसे ज्वाइन करने हैं। ठीक से करना है। ओके अभी हमें उसमें कलर करना है। अभी यहाँ पे देखो, कलर भी दिया हुआ है ये, हमें कौन सा कलर करना है? Red, green and brown. Okay तो सबसे पहले हम करेंगे ग्रीन। ग्रीन कलर किसका होता है? लीफ का कलर ग्रीन होता है। तो हम ये कलर करेंगे, ठीक है? आपके पास जो कलर है उसका यूज़ करके आप कलर कीजिएगा। फिर कौन सा कलर है? ब्राउन कलर। इसका मैं ब्राउन कलर करती हूँ, ठीक है? और एप्पल का कलर कौन सा आएगा? रेड कलर। तो आपको यहाँ पे सारे जगह पे रेड कलर फिल करना है, ठीक है? आप भी कलर फिल करिएगा और बाहर ना निकले उस तरह से करना है, ठीक है? बाहर बिल्कुल भी निकलना नहीं चाहिए कलर आपका, ठीक है? मेरे पास इतने सारे अच्छे कलर नहीं है, आपके पास तो बहुत सारे अच्छे कलर होंगे, ठीक है ना? पता चला? ऐसे फिल करना है और पूरे कलर, पूरा वाइट वाइट नहीं दिखना चाहिए, पूरा रेड रेड हो जाना चाहिए, ठीक है? देखो मैंने ऐसा किया है, आप भी ऐसा करना, ठीक है?
मेरा इतना अच्छा नहीं हुआ, लेकिन आपका ड्राइंग बहुत अच्छा होगा होगा, मुझे पता है। ठीक है ना? चलो, बाकी सारे आपको फिल करने हैं। मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल दिया है, बाकी आपके काइट है, फ्लैग है, अम्ब्रेला है, ट्री है, लोटस है, ये सारे आपको पहले डॉट्स जॉइन करने हैं, फिर उसमें कलर करना है। ठीक है, ये आपको बहुत अच्छा लगेगा, मुझे पता है। ओके, सारा होमवर्क करना है और पूरा चैप्टर हमने सारी एक्सरसाइज सॉल्व की है ना, वो सारी आपको करनी है। ठीक है, वेरी गुड। चलो, हैव अ नाइस डे।